Good morning everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज है 27 मार्च और आज के इस सेशन में 27 मार्च से संबंधित टॉप 10 Current affairs के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं। तो सबसे पहले आप सभी के लिए एक सवाल है जिसका आंसर करना है कमेंट्स बॉक्स में। किस मंत्रालय द्वारा सागर मंथन डैशबोर्ड का शुभारंभ किया गया है? इस सवाल का आंसर आपको मिलेगा क्लास के लास्ट में और जिनको आंसर पता है वो लिखेंगे कमेंट्स बॉक्स में। तो आज की क्लास का पहला सवाल है कि एनजीटी ने रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने पर निम्न में से किस राज्य पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो फ्रेंड्स, एनजीटी ने यह जुर्माना लगाया है केरल पर। डिस्कस करेंगे आखिर एनजीटी ने यह जुर्माना केरल पर क्यों लगाया है। तो देखिए, केरल की दो झीलें हैं, वेम्बनाड और अष्टमुदी। ये दोनों ही रामसर साइट हैं। इन दोनों स्थलों पर अंधाधुंध प्रदूषण को रोकने में विफल रहने के लिए केरल सरकार पर 10 करोड़ का जुर्माना लगाया है। किसने? एनजीटी ने। अब देखिए, यहाँ पर ज्योग्राफी का क्वेश्चन बनेगा कि वेम्बनाड झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो याद रखेंगे ये आती है केरल में। ये दोनों ही केरल की प्रमुख झीलें हैं। वेम्बनाड के बारे में एक फैक्ट आपको याद रखना है कि ये भारत की सबसे लंबी झील भी है। तो ये जो दोनों झीलें हैं ये रामसर स्थल भी हैं। रामसर साइट की बात की जाए तो रामसर जो कन्वेंशन है ये कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था ईरान में। याद रखेंगे आप सभी। अगर आपसे पूछ लिया जाता है कि वर्तमान में भारत में रामसर साइट की संख्या कितनी है तो 75 है। सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? तो सबसे ज़्यादा याद रखेंगे तमिलनाडु में है और सेकंड स्थान आता है उत्तर प्रदेश का। ये जानकारी आपको याद रखनी है। रामसर साइट से ही एक पॉइंट और याद रखेंगे, विश्व आर्द्र भूमि दिवस। विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाते हैं फ्रेंड्स? 2 फरवरी को मनाते हैं। अब आप मुझे कमेंट्स करके बताइए कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2023 की थीम क्या है। आगे डिस्कस करते हैं, कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट डिस्कस करेंगे Current affairs से ही संबंधित। मैन हॉल की सफाई के लिए बड़े पैमाने पर रोबोटिक्स तकनीक का उपयोग करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? केरल। भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बन गया है? कोल्लम। और ये कहाँ पर आता है? तो ये भी आता है केरल में। खबरों में रही पेंगोंग तसो झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो ये झील आती है लद्दाख में। भारत की पहली जमी हुई झील मैराथन कहाँ पर हुई थी? तो ये लद्दाख में हुई थी, पेंगोंग तसो झील पर।
टाटा पावर ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी पानी पर तैरती हुई सोलर पावर परियोजना की शुरुआत की? तो केरल में की गई थी। डिस्कस करेंगे एनजीटी के बारे में। एनजीटी का फुल फॉर्म याद कर लेंगे, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। एनजीटी की स्थापना होती है 18 अक्टूबर 2010 में। किस अधिनियम के तहत? तो अधिनियम याद रखेंगे 2010। स्थापना का जो मुख्य उद्देश्य था ये पर्यावरण संबंधी मुद्दों का तेजी से निपटारा करना। एनजीटी का जो मुख्यालय है ये दिल्ली में है, जबकि इसके चार क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं जो कि भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में स्थित हैं। तो एनजीटी के बारे में ये बेसिक पॉइंट आप सभी को याद रखने हैं जो कि आगामी परीक्षा में आपसे पूछे जा सकते हैं। डिस्कस करेंगे केरल के बारे में। तो मैप में आप सभी केरल की लोकेशन देख सकते हैं, ये है केरल। केरल के बारे में आपको क्या क्या याद रखना है? तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है, आधिकारिक भाषा मलयालम है, वर्तमान में मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन है, राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खां है, विधानसभा सीटें 140 हैं, राज्यसभा सीटें यहाँ पर 9 हैं और लोकसभा सीटों की संख्या यहाँ पर 20 है। केरल की प्रमुख झीलें अभी डिस्कस कर चुके हैं, वेम्बनाड और अष्टमुदी तो आपको याद रखनी ही रखनी है और पेरियार भी आप याद रखेंगे। यहाँ की प्रमुख नदियाँ पेरियार, पंपा, भरतपुड़ा जिसे हम भरत पूजा के नाम से भी जानते हैं। प्रमुख फेस्टिवल यहाँ मनाते हैं ओणम। प्रमुख लोक नृत्य है कथकली। मकर विलक्कू जो फेस्टिवल है ये केरल में सबरीमाला मंदिर के अंदर मनाया जाता है। भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात और साक्षरता किस राज्य की है? तो आई होप आप सभी को ये ज्ञात होगा, केरल की है। केरल के प्रमुख नेशनल पार्क हैं Anamudi Shola national park, Periyar national park, Silent Valley national park, Eravikulam national park और पंपादुम सोला नेशनल पार्क। ये केरल के कुछ प्रमुख नेशनल पार्क हैं। इसके अलावा केरल के कुछ प्रमुख अभ्यारण्य हैं जो आपको याद रखने हैं, मुथंगा वन्यजीव अभ्यारण्य, चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य और पैराबीकुलम टाइगर रिजर्व। तो ये केरल के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जो कि आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप सभी को क्लास का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले मिल जाएगा। साथ ही में इस क्लास की जो पीडीएफ है वो आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी बाद में। टेलीग्राम पर जाकर एग्जाम ऑर्बिट से लोगो आपको दिखाई देगा। जिसने भी आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि पीडीएफ के अलावा आप सभी को यहाँ पर जीके जीएस के क्वेश्चंस भी कराए जाते हैं जो कि सभी परीक्षाओं के लिए इम्पोर्टेंट हैं। और साथ ही में करंट से संबंधित जो भी अपडेट होता है ना वो ईजिली सबसे पहले आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाता है।
अगला सवाल, किस देश की जनसंख्या में 11 साल में 25 लाख की बढ़ोतरी हुई है? तो फ्रेंड्स, हाल ही में ये आंकड़े नेपाल गवर्नमेंट द्वारा जारी किए गए हैं। तो ये बढ़ोतरी कहाँ पर दर्ज की गई है? तो नेपाल में की गई है। आगे डिस्कस करेंगे कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई ने किस देश के साथ मिलकर क्रॉस बॉर्डर कनेक्टिविटी लॉन्च की है? सिंगापुर के साथ। भारत के किस पड़ोसी देश ने परमाणु शक्ति विकसित करने के लिए रूस के साथ साझेदारी की है? म्यांमार ने। फीडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन करने वाला है? कजाकिस्तान। किस देश के दक्षिणी भाग में एक नेचुरल गैस भंडार की खोज की गई है? तो ये खोज हाल ही में बांग्लादेश में की गई थी। अब डिस्कस करेंगे नेपाल के बारे में। तो नेपाल के बारे में आपको क्या-क्या याद रखना है? तो सबसे पहले याद रखेंगे पोखरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो कि चीन के सहयोग से नेपाल ने विकसित किया है और ये कहाँ पर है? नेपाल में है। रामचंद्र पौडेल जो कि नेपाल के नए राष्ट्रपति बने हैं। राम सहाय यादव नेपाल के उपराष्ट्रपति बने हैं। पुष्प कमल दहल प्रचंड ये नेपाल के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं। नेपाल क्रिकेट एसोसिएशन ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर मोंटी देसाई को मुख्य कोच नियुक्त किया है। नेपाल के और नेपाल के बारे में और आप क्या-क्या याद रखेंगे? तो नेपाल के बारे में आपको याद रखना है कि भारत के किन राज्यों की सीमा नेपाल से लगती है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड याद रखेंगे, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमा। ये जो राज्य हैं भारत के अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं नेपाल के साथ। नेपाल की राजधानी है काठमांडू। काठमांडू में किसका हेडक्वार्टर है? तो काठमांडू में है सार्क का मुख्यालय, याद रखेंगे आप सभी। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, खबरों में रहा सिनियाहा द्वीप किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स, इस द्वीप की खोज हाल ही में की गई है संयुक्त अरब अमीरात में। और खोज कहाँ पर की गई है? तो फारस की खाड़ी में की गई है। कहाँ पर? फारस की खाड़ी में इसकी खोज की गई है। आगे लोकेशन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि नेब्रास्का की सैंड हिल्स जहां एक नए प्रकार के क्वेसी क्रिस्टल की खोज की गई है, किस देश में स्थित है? तो फ्रेंड्स, ये खोज की गई थी अमेरिका में। क्रिस्टल को आप सभी पिक में देख सकते हैं। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने किस राज्य में 1200 साल पुराने लघु स्तूपों की खोज की है? बिहार में। 170 कैरेट का दुर्लभ शुद्ध गुलाबी जो हीरा है ये कहाँ पर खोजा गया था? अंगोला में। चमगादड़ों के मोटे अंगूठे वाली जो प्रजाति है ये कहाँ पर मिली थी? मेघालय में।
बैम्बू डेबलिंग बैट की एक नई प्रजाति कहाँ पर खोजी गई थी? नोकखिल्लम वन्यजीव अभ्यारण्य में। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की मछली किस देश में पाई गई थी? तो ये कंबोडिया में खोजी गई थी। तो मैप में आप सभी लोकेशन देखेंगे किसकी? संयुक्त अरब अमीरात की। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा संयुक्त अरब अमीरात, याद रखेंगे आप सभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तेरह दशमलव सात एक किलोमीटर लंबी वाइट फील्ड मेट्रो से कृष्ण राजपुरा मेट्रो लाइन का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो इस मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया गया बेंगलोर, कर्नाटक में। किसने किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। इस मेट्रो लाइन के बारे में एक फैक्ट आपको अच्छे से याद कर लेना है। देखिए, ये जो बेंगलुरु मेट्रो है ना, इसे नम्मा मेट्रो के नाम से जाना जाता है, याद रखेंगे आप सभी। और नम्मा मेट्रो देश का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क बन गया है। तो देश का दूसरा पूछे तो नम्मा मेट्रो यानी कि बेंगलोर मेट्रो बना है। अगर देश का पहला पूछ ले तो देश का पहला मेट्रो याद रखेंगे दिल्ली, ठीक है। तो ये दो पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखने हैं। आगे डिस्कस कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि शिवमोगा जो एयरपोर्ट है इसका उद्घाटन किसने किया था? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण कहाँ किया जाएगा? राजस्थान के कोटा में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जलभूषण भवन और क्रांतिकारियों की जो गैलरी है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया था? मुंबई में। किस मंत्रालय द्वारा जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में डॉपलर वेदर रडार प्रणाली का उद्घाटन किया गया? तो ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा किया गया था। अगला सवाल, नीतू घंघस और स्वीटी बूरा का संबंध किस खेल से है? टेलीग्राम पर मैंने आपको ये अपडेट बताया था, तो याद रखेंगे इनका संबंध है मुक्केबाजी से और इन्होंने हाल ही में दिला दिया है भारत को गोल्ड। तो डिस्कस कर लेते हैं आगे। नीतू घंघस ने 25 मार्च को नई दिल्ली में महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर ऐतिहासिक सफलता हासिल की है। स्वीटी बूरा ने इक्यासी किलो भार वर्ग में सफलता हासिल की है, याद रखेंगे आप सभी। इसी के साथ जो नीतू हैं ये विश्व चैंपियन बनने वाली छठी भारतीय मुक्केबाज भी बन गई हैं। तो ये फैक्ट आप सभी को इनके बारे में याद रखना है। आगे डिस्कस कर लेते हैं आईबीए विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप के बारे में। तो आईबीए विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप और आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप द्विवार्षिक मुक्केबाजी प्रतियोगिता है, यानी कि दो साल में एक बार इनका आयोजन किया जाता है। यह अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ यानी कि आईबीए द्वारा आयोजित किया जाता है, जो कि एक खेल शासी निकाय है।
छह बार वर्ल्ड चैंपियन कौन बनी है? तो इनका नाम है एमसी मैरी कॉम। अब यहाँ पर कुछ नाम आपको याद रखने हैं जो कि मुक्केबाजी से संबंधित हैं। सरिता देवी, जेनी आर एल, लेखी केसी, निकहत जरीन जो कि सुर्खियों में रही थी काफ़ी। ये सभी मुक्केबाजी से संबंधित हैं और विश्व खिताब इन्होंने जीते हैं। अच्छा, अब आप मुझे बताइए कि जो निकहत जरीन है ना, इन्हें हाल ही में किसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? नीतू घंघास के बारे में और याद रखेंगे कि राष्ट्रमंडल खेल 2022 में इन्होंने देश को स्वर्ण पदक दिलाया था। सीनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप ये किसने जीती थी? मध्य प्रदेश ने। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की विमेंस क्रिकेट टीम का मेंटर किसे नियुक्त किया गया था? सानिया मिर्जा को। अगला सवाल है कि national science centre innovation festival कार्यक्रम का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर हुआ है? तो इसका उद्घाटन किया गया है नई दिल्ली में। याद रखेंगे आप सभी। यह फेस्टिवल लोगों को उनके अभिनव कार्यों और अतीत में उनके द्वारा बनाए गए उत्पादों को प्रदर्शित करने का अवसर प्रदान करता है। आगे डिस्कस करेंगे परीक्षा उपयोगी कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट, जैसे कि राष्ट्रीय हरित राजमार्ग गलियारा परियोजना कितने राज्यों में क्रियान्वित की जाएगी? चार राज्यों में। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने एग्री यूनिफेस्ट का उद्घाटन कहाँ किया था? बेंगलोर में। डीआरडीओ ने किस शहर में एलसीए तेजस पर स्वदेशी पावर टेक ऑफ शाफ्ट का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण कहाँ किया था? बेंगलोर में। अटल टिंकरिंग लैब्स के पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करने के लिए एक व्यापक स्वयं निगरानी ढांचा एटीएल सारथी किसने लॉन्च किया? नीति आयोग। अगला सवाल, हाल ही में आई डीजीसीए की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे ज़्यादा महिला पायलट किस देश में है? तो ये है हमारे भारत में। और ये जो आंकड़ा है, ये जो रिपोर्ट है, ये डीजीसीए के द्वारा हाल ही में जारी की गई है। याद रखेंगे आप सभी, सबसे ज़्यादा जो महिला पायलट हैं इस समय कहाँ पर हैं? तो भारत में है। अच्छा, इसी से संबंधित एक फैक्ट आपको याद रखना है। निवेद निवेदिता भसीन, इनका नाम याद रखेंगे। उन्नीस सौ नवासी में दुनिया में एक वाणिज्यिक एयरलाइन के सबसे कम उम्र की कप्तान का खिताब इन्होंने हासिल किया था। अगला सवाल है कि 17 से 30 अप्रैल तक सौराष्ट्र तमिल संगमम कहाँ पर होगा? तो हाल ही में इसकी जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने मन की बात में दी है और इसका आयोजन किया जाएगा गुजरात में। सौराष्ट्र लगा हुआ है, इजीली आंसर कर सकते हैं। तो आयोजन कहाँ पर होगा? तो गुजरात में होगा। अच्छा, इससे पहले याद होगा काशी जो तमिल संगम था कहाँ पर हुआ था? तो वाराणसी में आयोजित किया गया था। और ये आपका कब होगा? तो ये होगा अप्रैल में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरहुल उत्सव कहाँ मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये जो उत्सव है इस फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है झारखंड में। डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। तो सरहुल झारखंड राज्य में स्थानीय सरना धर्म के हिस्से के रूप में आदिवासी समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला एक नया साल का फेस्टिवल है। यह बसंत की शुरुआत का उत्सव भी है। सरहुल शब्द का संबंध वृक्ष पूजा से है, याद रखेंगे आप सभी। यह एक ऐसा फेस्टिवल है जहां प्रकृति की पूजा की जाती है। बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाई गई लोमस ऋषि गुफा किस राज्य में स्थित है? तो ये बिहार में है। बुद्ध पूर्णिमा के अवसर पर कन्हेरी गुफाओं में विभिन्न जन सुविधाओं का उद्घाटन किस मंत्रालय द्वारा किया गया था? पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। किस राज्य में स्थित मोमलुआ गुफा को यूनेस्को के दुनिया के पहले सौ आई यू जी एस वो वैज्ञानिक स्थलों में एक रूप में चुना गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे मेघालय में है ये गुफाएं। डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि खबरों में रही मोमलुआ की गुफाएं कहाँ पर हैं? मेघालय में। महास्तूप किसे कहा जाता है? तो सांची के स्तूप को कहते हैं और ये कहाँ पर है? तो ये मध्य प्रदेश में है। अगला सवाल है कि फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड्स 2023 में जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड किसने जीता है? तो ये जीता है ईशा अंबानी ने, जो कि मुकेश अंबानी की बेटी हैं, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। तो इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। क्लास के शुरुआत में जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने सागर मंथन डैशबोर्ड का शुभारंभ किया है। इस नए डिजिटल प्लेटफॉर्म में मंत्रालय और अन्य सहायक कंपनियों से संबंधित सभी डेटे, डेटा को एकीकृत किया जाएगा। तो इसे किसने लॉन्च किया है ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, तो मंत्रालय आप सभी याद रखेंगे। अब डिस्कस कर लेते हैं भारत के प्रमुख मंदिर। मशहूर लिंगराज मंदिर किस शहर में स्थित है? तो ये है भुवनेश्वर, उड़ीसा में। माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर किसको समर्पित है? जैन तीर्थकर को। महाबलीपुरम में पंचरथों का निर्माण किस राजवंश ने करवाया था? पल्लव। कौन सा स्थान ब्रह्मा का मंदिर तथा पशुओं के मेले के लिए प्रसिद्ध है? पुष्कर, और ये कहाँ पर आता है? राजस्थान में। चौसठ योगिनी मंदिर कहाँ पर है? तो यह है खजुराहो में। एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने। बोधगया स्थित प्रसिद्ध महाबोधि मंदिर का निर्माण किस शासक ने कराया था? अशोक ने। राष्ट्रकूट द्वारा एलोरा पहाड़ियों में निर्मित गुफा मंदिर कहाँ स्थित है? औरंगाबाद, महाराष्ट्र में। मोढेरा का जो सूर्य मंदिर है ये किस राज्य में है? तो ये है गुजरात में। कश्मीर के मार्तंड मंदिर का निर्माण, ये भी सूर्य मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है जो कि कश्मीर में है और इसका निर्माण ललितादित्य ने करवाया था।
अब आप सभी के लिए कुछ सवाल हैं जिनके आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। तो पहला सवाल है कि झोंग सिंह ट्वेंटी सिक्स उपग्रह का प्रक्षेपण किसने किया है? अगला सवाल, Hollywood critic association film award 2023 में किस फिल्म ने पुरस्कार जीता है? संविधान का कौन सा भाग नागरिकता से संबंधित है? सिजदा एवं पेबोस प्रथा का प्रचलन किसने किया था? तो फ्रेंड्स, इन सभी के आंसर आपको करने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर class अच्छी लगी हो तो class को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।